नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो मेरा indicator है Silent Sea Indicator, उसमें क्या नया फीचर है, उसमें कि मैंने क्या ऐड किया है, उसको कैसे यूज़ कर सकते हो। और अगर आपको ये indicator पसंद है, अगर आप ये लेना चाहते हो तो इसका मैंने पूरा detail end of the video में दिया गया है, वो आप बाद में जाके देख सकते हो। पहले आप देख लो कि ये कैसे काम कर सकता है और जो नया चीज़ है वो आपको कैसे हेल्प कर सकता है आपके ट्रेडिंग में। अगर आपको डिटेल में जानना है कि ये indicator क्या क्या है तो आप जैसे यहाँ पे मैंने लास्ट टाइम ये वीडियो बनाया था कि indicator का ऑल इन वन है, तो आप जाके ये वीडियो पूरा देख सकते हो, जहाँ पे आपको थोड़ा डिटेल में पता चलेगा कि ये कैसे यहाँ पे काम कर रहा है। आज मैं जो आपको बताने वाला हूँ वो है कि आज मैंने क्या ऐड किया है। तो सीधा चलते हैं चार्ट पे दोस्तों। अगर दोस्तों आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना और वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। तो आज का जो नया अपडेट है, जैसे मैंने आपके साथ शेयर भी किया था ग्रुप में जो telegram है, कि ये मैंने ऐड किया है कि आप यहाँ पे अपने कोई भी स्टॉक यहाँ पे ऐड कर सकते हो। ये जो मेरा indicator है उसमें पहले हमारा यहाँ पे क्या था कि ये एक आपको जो ऑक्सिलरी है सब यहाँ पे देखने को मिल रहा है, vwap है, ये EMA 50 है, फिर यहाँ पे था ये इंट्राडे का आज का ट्रेंड क्या है, स्विंग ट्रेड ट्रेंड क्या है, फिर RSI, ADX, ये सब हमने मिला के यहाँ पे दिया था। ऐड जो किया है हमने वो किया है ये 5 स्टॉक्स का, यानी आप कोई भी चार्ट यहाँ पे देखते हो तो आपका यहाँ पे बार-बार चेंज करना नहीं पड़ेगा चार्ट, आपको यहाँ पे ही उनका डिटेल पता चल जाएगा कि वो वो स्टॉक अभी क्या कर रहे हैं। आप अगर बैंक निफ्टी ट्रेड करते हो तो आपको पता है कि जो इम्पोर्टेंट रहता है बैंकिंग, जैसे कि HDFC, ICI, SBI, Kotak, तो उसका वेटेज काफ़ी है। तो अगर ये 5 में से यहाँ पे आपको 4 डाउन दिख रहे हैं तो डेफिनेटली आपको वहाँ पे लॉन्ग नहीं देखना है, वहाँ पे आपको शॉर्ट ट्रेड देखना है। तो वो एक आपको काफ़ी बेनिफिट देता है। कुछ लोग निफ्टी करते हैं, कुछ लोग ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं कि नहीं मुझे ऐसे नहीं, मेरे वॉच लिस्ट में आज 5 स्टॉक है, मैं इसको यहाँ पे रख दूंगा, यहाँ पे जैसे बाय आएगा मैं वहाँ पे जाके देख के बाय कर लूँगा, वैसे भी कर सकते हो। और ये जो indicator है, कल मैंने ग्रुप में बताया था यहाँ पे कि 17340 सपोर्ट है एंड 37680 यहाँ पे एक सपोर्ट है। तो वो कैसे काम आया था मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे ये देखते हो ये हमारा SSI support है, यानी ये indicator का हमारा ये जो बैकबोन है यहाँ पे है। यहाँ से हमें डिसाइड करना है कि क्या हम यहाँ से एक बाय जोन में है या सेल जोन में है। तो मार्केट जब नीचे आ रहा था तब एग्जिट यहाँ से इसने सपोर्ट लेके हमने बाउंस दिया था, तब मैंने यहाँ पे उनको बताया था बाय का। तो आप देखोगे यहाँ से ऑलमोस्ट 50 पॉइंट का भी यहाँ पे अप मूव आया था। ये मेरा जो भी मेंबर है Silent Sea Indicator के, वो सब यहाँ पे ये प्रीमियम ग्रुप में ऐड हो जाते हैं और उनको यहाँ पे बेनिफिट मिलता है। मैं जब भी अवेलेबल रहता हूँ मैं वहाँ पे उनको अपडेट करता हूँ, शेयर करता हूँ कि आप कैसे यहाँ पे व्यू चल रहा है, यानी मार्केट का भी ट्रेंड क्या है, और कोई भी अच्छा ट्रेड होता है तो मैं उनको वहाँ पे बताता हूँ।
तो ये काफ़ी अच्छा सा सपोर्ट यहाँ पे बन के, अभी भी इसका जो बाइंग आएगा वो कब आएगा, जब हमारा ये एस एस I action है, ये एक्शन लाइन के ऊपर जाएगा तब हमें काफ़ी कंफर्मेशन एक मिल जाएगा कि हाँ हम यहाँ से कंटिन्यू ऊपर की साइड जा सकते हैं। जैसे सिमिलर क्या होता है कि जब मार्केट नीचे जाता है तब हमें यहाँ पे देखना होता है कि क्या ये हमारे सब क्राइटेरिया के यहाँ पे एग्जैक्टली मैच होते हैं, तो हम वहाँ पे शॉर्ट करते हैं तो हमें एक क्लियर आइडिया मिल जाता है। और इसमें क्या होता है कि आप कोई भी, जैसे मैं यहाँ पे अभी निफ्टी का फ्यूचर डेटा लेता हूँ या फिर अदानी मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया, तो इसमें क्या होगा, अदानी तो मैंने सिलेक्ट कर लिया पर मुझे बाकी स्टॉक यहाँ पे मैंने देखना है तो कैसे, अभी मुझे मैं अदानी कर रहा हूँ तो मुझे यहाँ पे रिलायंस देखना है कि रिलायंस कैसे कर रहा है। तो मैं क्या करूँगा, सेटिंग में जाऊँगा, यहाँ पे सेटिंग में जाके मैं नीचे लास्ट वाला एक्सिस को मैं निकाल के यहाँ पे रिलायंस कर दूँगा। आप कोई भी वीक्स भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो, जो भी आपको स्टॉक ऐड करना है, डाउ जोन्स भी ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने अभी रिलायंस कर दिया तो यहाँ पे पता चल रहा है हमारा ये भी डाउन जा रहा है, रिलायंस भी यहाँ पे डाउन जा रहा है। तो उस हिसाब से आप कोई भी चेंजेस यहाँ पे कर सकते हो। तो ये है हमारा नया एक फीचर था। दूसरा क्या है कि मैंने यहाँ पे एक अलर्ट भी यहाँ पे अभी ऐड किया था। तो जैसे ही अलर्ट पे क्लिक करते हो, यहाँ पे हमें साइलेंट सी में जाना है। यहाँ पे चार है, एक तो बाय अलर्ट है, सेल बाय और सेल में मैंने कुछ कंडीशन डाला हुआ है, वो सब कंडीशन मैच होगा तो वहाँ पे बाय सेल आएगा। कुछ लोग को यहाँ पे खाली देखना है कि प्राइस हमारा यहाँ पे सेल में है कि बाय में है, वो यहाँ पे क्रॉस अलार्म करके भी ये यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे सेल का सिलेक्ट किया, वंस बार क्लोज, यानी कि कोई वीक्स पे नहीं, हमें पूरा बार एक क्लोज होगा तो ही पता चलेगा। तो क्रिएट करने पे हमें वो फिर नोटिफिकेशन आ जाता है कि हाँ ये हमारा बाय था या सेल। फिर जैसे ही यहाँ पे आप देखते हो तो एक, ये ऐसे मैसेज जनरेट होके आता है कि हाँ आपका जो निफ्टी था उस टाइम पे एक सेल था और ये यहाँ पे सेल सिग्नल आया था और एक बाय आया था नवीन फ्लोर में। तो इस हिसाब से आप आपका खुद का अलर्ट भी सेट कर सकते हो। तो ये था एक नया फीचर। और दोस्तों ये जो आप नीचे देख रहे हो वो, वो आर एस आई है, कोई और कुछ indicator नहीं है। तो ये मेरे indicator का पार्ट नहीं है, तो प्लीज़ एक ध्यान में रखना, ये indicator, indicator का जो पार्ट है आप ऊपर की साइड जो दिख रहे हो ये सब एक indicator का पार्ट है, बाकी वहाँ पे नहीं है। तो आप कोई भी स्टॉक सिलेक्ट करते हो तो आपको यहाँ पे हर एक चीज़ पता चल जाएगा एक ही पेज में, बार-बार आपको कहीं और जाना नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का ये छोटा सा एक्सप्लेनेशन आपको पसंद आया होगा। और दोस्तों पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर करना और डिटेल जानने के लिए बने रहना। मैं अपडेट यहाँ पे करता हूँ, आप एंड ऑफ द video देख लेना क्या है डिटेल ज्वाइन करने का। Thank you, take care, bye bye.